हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
मैं व्यंग्य में आतंकी को जी कहूं तो देशद्रोही, रविशंकर कहें तो देशभक्त और मीडिया शांत क्यों? न्यू इंडिया और डिजिटल इंडिया के दौर में व्यंग्य बिल्कुल विलुप्त होता जा रहा है। यही वजह है कि राजनेताओं का व्यंग्य करना आजकल उन्हें ही भारी पड़ रहा है। कल जैसे कांग्रेस अध्यक्ष Rahul Gandhi ने व्यंग्य करते हुए चरमपंथी अजहर मसूद को जी कह दिया, फिर क्या था, राहुल के इस बयान पर बवाल मच गया। सभी बीजेपी नेताओं ने राहुल पर जमकर निशाना साधा। वहीं इससे पहले अपने व्यंग्य से बीजेपी के निशाने पर आ चुके कांग्रेस सांसद दिग्विजय सिंह ने सोशल मीडिया पर कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद का वीडियो शेयर किया, जिसमें मंत्री महोदय हफीज सईद को जी कहते हुए नजर आ रहे हैं। कांग्रेस नेता रविशंकर प्रसाद से सवाल करते हुए लिखा, रविशंकर प्रसाद जी अगर हाफिज सईद को हाफिज सईद जी कहें तो मीडिया शांत चुप और रविशंकर प्रसाद जी देशभक्त। मैंने ओसामा बिन लादेन को व्यंग्य में ओसामा जी कह दिया तो मैं देशद्रोही हूँ, पाकिस्तान प्रस्त हूँ, कितना अन्याय करोगे। बता दें कि राजधानी दिल्ली में कांग्रेस कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए Rahul Gandhi ने केंद्र की narendra modi सरकार पर निशाना साधा था। राहुल ने कहा, जिस मसूद अजहर के जैश में पुलवामा में आतंकी हमला किया, उसी मसूद अजहर को बीजेपी की पिछली सरकार ने छोड़ा था और आज के एनएसए उसे कंधार छोड़ कर आए थे। इसी दौरान राहुल ने मसूद अजहर को मसूद असर जी कहा, जिस पर भारतीय जनता पार्टी आग बबूला हो उठी। टीवी डिबेट्स से लेकर सोशल मीडिया तक बीजेपी ने राहुल को घेरना शुरू कर दिया था।
Mind The News रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।